नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से गवर आपको बहुत बहुत सागत है, तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ important company के update लेका हूँ, और आज का वीडियो बहुत interesting होने वाला है, क्योंकि कुछ दोस्तों ने comments किया था, और उसी के basis में मैं इस वीडियो आपके सामने लेका और वीडियो को सुरू करने से पहले मैं request करूँगा, आपका भी कुछ comments है, मतलब कुछ भी companies के उपर जानकरी चाहिए, तो पर जुरूर मुझे comments करिए, और मैं उसके basis में आपको वीडियो जुरूर बना के दूँगा, हाँ, कुछ दोस्तों ने ये भी मुझे comments किया, कि सर जितने सरे IP आ रहा है, उसके उपर एक वीडियो एटलिस्ट जुरूर पना के दीजेगा, जहाँ पर हम लोग को IP खरीदारी करने में, और IP के बारे में जानकरी पाने में आसानी हो, तो मैं अभी जल से जल नया सेरी स्टार्ट करूँगा, अब इसलिए IP के उपर जूरू करो यहां, यहां पर उसका नाम है IEX, देखें, इंडिन एनर्जी एक्सजेंज, जो एक मतलब दावे के साथ में बोल सकता हूँ, कि जिस पैटन को में बार बार आपको बोलता रहा हो, कि इस पैटन के उपर में काम करता हूँ, इस पैटन बहुत स्टॉंग है, मुझे करता है, कि साथ साल में उसी पैटन को फालो करके में काम कर रहा हूँ, उस पैटन को फालो करके में प्रॉफिट कमा रहा हूँ, तो उस बेसिस में तो उस पैटन को दम नहीं है, यह बोलना बहुत कलत होगा, क्योंकि हर किसी का अलग-अलग opinion है, और IEX के वर्चलम एक बार आपको दिखा देता हूँ, जो लोग सोज रहे थे कि IEX के उपर जो पैटन के एड होता है, अक्चलि पैटन किस तरह के से पैटन के एड हुआ, देखिए मैं आपको बहुत दो बोल चुका हूँ, इस तरह के से पैटन को मैं कभी भी छोडता नहीं हूँ, और पैटन को ना तक 21 परसन का रेंज बना जब भी कोई रेंज 20 परसन के उपर बने और वो भी 200 देज यह में के नीचे बने मतलब स्टाइटिंग पॉइंट यह में के नीचे बने तो एक हायर पॉसिबिलिटी है जब भी इस लेवल को टच करेगा तब इसका एंटी बनेगा और इसका टॉब लेवल में टार्गेट बनेगा तो देखिए आप एंटी तो बना था एंटी बनने के बाद बहुत दिनों तक के और भी नीचे आएगा तो मैंने एक लेवल अब को मेंट्सन किया था जिस लेवल तक में और भी अबरिज करूंगा अगर आये तो 111 के आसपास तो 111 तक आया नहीं उसके बाद यहां से रिवसल किया और फाइनली टार्गेट अचिब किया देखिए एंटी लेवल से अ कीशी द्रकित कि अचिब किया वो साथ किश्चेृशन के बेसिस में कमपानी के ऊपर एक पॉसिपलिटी एक ग्रोथ अप्रोटनिशल थेखिने को मिलेगा और आपको बार-बार बोलता हूं कि कोई बी एंटी लेवल बना है तो blindly एंटी मत लेना उसके साथ साथ कमपानी के पार्फरमेंस भी देखना और मुझे पार्फरमेंस में बेश्ट पॉइंट अहां पर लगा कमपनी के कर्जा तो जीरो है और आरोसी आरोई बेश्ट था इनकाम भी जबदस था क्योंकि लोग एक इसका मोनोपोली बिजनेस खतम हो जाएगा इसको सोचकर ही माल को बेज रहा था और एक बात में बार बार बोल रहा था कि कमपनी इसको पर मोनोपोली खतम हुआ तो क्या हुआ कमपानी अच्छा खासा दम रखकर काम कर रहा है क्योंकि कमपानी का sales बढ़ा expense control में था और कमपानी का net profit लगातर बढ़ता हुआ देखने को मिले तो अलग level का यहाँ पर क्या हुआ एक growth देखने को मिले है उसी basis में मैंने क्या-क्या trade लिया क्योंकि investor भी इस company के उपर continue कर रहा था तो जब institution continue कर रहा है company का profit गोद अच्छा है company का sales growth अच्छा है और company का return of equities भी अच्छा है सब कुछ अगर अच्छा दिखे तो क्या उस company को वो trade नहीं लेना चाहिए मैं तो दबा का trade लिया हूँ और मतलब मेरा अच्छा कासा trade भी हुआ और अच्छा कासा target भी अच्छीव हो चुके है तो कहने का मतलब है कि जो लोग सोच रहे कि patterns में दम नहीं है मैं आपको बता दू patterns में दम होगा आपको उसी patterns में दम नहीं दिखेगा जहाँ पर आपको fundamental और financial ठीक नहीं है तो fundamental और financial ठीक है उसके बाद कोई technique के लिए आपको support दे रहा है तो वो टेड़ आपको बेश तरीके से target अच्छीव करा सकते है या ऐसे नहीं कि जब भी आप entry लेंगे बहुत से directly target देगा ऐसे होगा नहीं कुछ time लग सकते है तो आपके क्या रहा है जोरो comments करके बताना देखिए आपको मैं बार-बार बोलते रहा हूँ कि कोई भी company इसके उपर अगर आपको सही लगे आपको decision सही लगे तो उसके उपर study करके काम करना और वीडियो अच्छे लग रहा है तो please एक like जोरो करना तो next company उसके नाम है बेदंता इसका नाम है वीडिल देखिए वीडिल के उपर बहुत सारा लोगों का confusion है और बहुत सारा लोग इस company के उपर निवेजबी करकर रखे हैं देखिए मैं इसके उपर कभी मतलब जब भी काम किया हूँ वो ट्रेडिंग परपस में किया कोई भी आज तक कोई भी investment परपस में काम नहीं किया क्योंकि मुझे इस company में कुछ दम नहीं लगता है क्योंकि company के उपर बहुत सारा मतलब घोटाला case है क्योंकि मैं इसके उपर एक डीडर्स वीडियो भी आपको सास्यार किया था क्योंकि company का dividend yield अब देखेंगे 38.9% आज तक कि इंडिया में जितने सारे company से सबसे ज़्यादा dividend प्याउट इसी company दिया है 38.9% का मतलब आप समझते हैं कि एक company के अगर उपर किसी व्यक्ति ने एक लाग रुपिया निवेश करकर रखे थे तो उसको 38.900 रुपिज डेविडिन के इसाब से मिलेगा तो कितना बड़ा धामा का dividend मिला है आप सोचिए तो इसको देखकर बहुत सारे लोखोश हो जाएंगे अगर एक चीज में बता दू company आपके पैसा आपको घूम फिरकर दे रहा है तो जो लोग सच रहा है कि डेविडिन बहुत सांदार मिला इसके लिए में बता दू मानके चलिए आपको मैं आज 100 रुपिय दे रहा हूँ तो आपको आज 100 रुपिदे रहू और कल अपको 50 दोंगा और परस्वृ अपको 50 दोंगा तो आप कहेंगे मुझे तो दो दिनी में 50-50 मिलिया मुझे तो जाधा time पैसा मिला विलकु नहीं ultimately आपको कितना मिला ultimately आपको 100 मिला तो आपी के 100 रुपीज के पैसा वो डेबिडेन के तरफ से आपको दिखाया और आपको चूना लगाया और उसके साथ साथ कमपानी खुद प्रोफिट कमाये और आपको चूना लगा कर वो आपको सेम आपी के पैसा आपी को दिया और आप कहेंगे सर मैं तो बहुत खुस हू मुझे अच्छा का सा dividend मिला, बिल्कुर नहीं, तुरा के पुरा पैसा किस ने लिया, प्रोमोटार ने लिया, प्रोमोटार के उपर ही सबसे अधा होल्डिंग्स है, FISO DS के पास उत्रा होल्डिंग्स नहीं है, हाँ, इस कमपणी के उपर एक बहुत बड़ा update है, जो मैं आप 2001 से बेदनता हैज declared 48 टाइम्स डेविडेन कमपणी दे चुके है, तो बेदनता लागातार डेविडेन देता जा रहा है, और इस डेविडेन के चक्कर में लोग फसते जा रहा है, मैं इहीं काऊंगा, कि इस कमपणी के उपर निवेश करने से पहले सोचिए, हाँ, आप टे सेयर कर चुका हूँ, कि किके कमपणी में इस बार कमपणी बीगेस लास किया, अभी लास होने के पीछे और कोई कारन नहीं है, कमपणी के उपर जो बिजशनिस का मॉड ratios है, उस models के कारन ही लास हो रहा है, तो चमपणी के उपर जी बात कहूँँगा, के कमपणी इसकी बात करेंगे तो आप देखेंगे एक स्टॉंग ली एक नीचे साइड में क्या था एक सपोर्ट था इस सपोर्ट को टच किया और अभी बढ़े सपोर्ट को रिटेस्ट किया और उसके बाद धीर देये करके उपर जा रहा है तो अभी दो points यहां पर जुरूर आप यात रगना पहली बात यहां पर strongly 200 चैसे में है इसंको अगर break करके तो एक momentum देखने को मिल सकता है यहां कि अगर stay केट हुआ तो downside में फिर से आने का chances रहेगा तो मैं इस company के उपर अभी भी कोई भी दोगुना कर दिया और उसके बाद एक भी correction भी हुआ जीकर 1400 से अभी current price कितना है 1200 के आसपास अब जो भीडियो देखेंगे साथ वो change हो सकते है तो company के peer issue 79 के आसपास देखने को मिले और ROC ROE आपको बेश दिखेगा income भी अच्छा है करजा भी नाके बराबर है और depth भी company का control में है इस company में एक बहुत बड़ा weakness point क्या है company का जो major जो business है वो auto sector के उपर है और साथी साथ इसका जो सबसे ज़्यदा मतलब major जो customer है वो है Tata Motors अगर Tata Motors का growth होगा तो इस company का growth होगा अगर Tata Motors में क कोई भी दिक्कत आये कोई भी गर्वड़ी आये तो इस company के उपर भी गर्वड़ी आ सकते है 1994 में start वा था और इस company का IPO करीबन 14 साल लगा चुके थे IPO आने के लिए तो इतना बड़ा दिन के बाद इतने दिनों के बाद इस company ना IPO final लेकिया है तो company के जो competitor है उसकी इसाफ से बात कर तो IT सेक्टर से बिलंग करते है तो company का जो mainly competitor है वो Tata Lexi है और वो Tata Lexi Tata Group की company है उसके साथ company टकर दे रहा है वागा टकर देने में भी Tata Lexi को वो overtake नहीं करे पाएंगे कि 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 कर भी दिये तो Tata Lexi का अलग सबीजिनेस है यूकि Tata Lexi auto sector के उपर नहीं साथी साथ और भी बहुत सार टेक्स सेक्टर के उपर काम करते है तो Tata Technology Services के उपर दो बात को आपको ध्यान रखना है company के जो quarter result है sales में growth हुआ expense control में रखे और company का profit जाननी 500 क्रोर से 300 क्रोर बढ़ना तो यहां पर एक big positive sign देखने को मिला और company के जो investor है sorry company को इनवेस्टर आपको नहीं दीखेगा कि फिलाल के लिए हाली में company listing हुआ था balance sheet के बारे बात करो तो reserve लगातर बढ़ता हो देखने को मिले और company का करदा भी है चोटा मोटा अभी भी वो trade बढ़के हो चुके है 1000 क्रोन तो इसका मतलब company के जो trade है वो लगातर बढ़ता हो देखने को मिले तो यही प्लास्पन company के आगे बढ़ने के लिए एक support करेगा तो other investor sorry investor तो नहीं दीखेगा तो इस company के उपर finally जो last few days का delivery का percentage दिखा दू तो एक अलग level का delivery का percentage देखन को मिला करीबन 40 to 47% के आस्वार और टेक्निकली चाट परने के बारे मात करूं देखें कमपानी अभी एक range के उपर trade कर रहा है एकी situation को वो trade कर रहा है तो मैं जोरू कहूंगा यहाप एक company के उपर तो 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 profit booking करेंगे ही तो profit booking जो हो रहा है मैं एक चीज आपको यहापर कह सकता हूँ कि profit booking होने के बाद एके volume धिरे-धिरे करके week होता जा रहा है तो जब भी volume week होता जाएगा इसका मतला seller जो था वो seller यतना sell करना था वो sell compete हो जाएगा अभी buyer का activity start होने वाले है तो जल से जल इसके उपर कोई भी decision आएगा तो मैं जोरू comment आपको साथ share करूंगा मै integer कर रहा हो तो यहाँ पर एक patterns केट हो patterns बो भी मुझे लगता है कि यहाँ पर कफ उइध हैने patterns केट करेगा उसके बाद में जोरू यहाँ पर एंटी लेने वाला हो तो बागी सांती से बैठ रहा हूंगा अभी जब इसका मौका मिले तब में कुछ decision लोंगा next company उसका नाम है इस company को study करिए जब इसका finally update आएगा कि कब bonus मिलेगा split मिलेगा तब मैं आपके साथ जोरू share करूँगा तो मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए अच्छे से रही अपने ख्याल रखिए धन्यबाद